Hello friends, welcome back to my channel. तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ Gud की Chikki, जो कि ठंड में तो हम सभी की बहुत ही फेवरेट होती है। तो बस कुछ टिप्स और कुछ ट्रिक्स के साथ हम इसको बनाएंगे जो कि बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही tasty बनेगी। और इसी के साथ मैं दूसरी recipe शेयर कर रही हूँ आपके साथ, तिल गुड़ के मखाने। ये भी खाने में बहुत ही tasty होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैं ले रही हूँ यहाँ पर एक पैन, और पैन में सबसे पहले मैं लूँगी एक कप मूँगफली। तो ये जो मेरे पास मूंगफली थी ये पहले से ही रोस्टेड रखी हुई थी। आप यहाँ पे कच्ची मूंगफली या रोस्टेड मूंगफली भी ले सकते हैं। तो इन मूंगफली को भी मैं एक बार थोड़ा सा रोस्ट कर लेती हूँ, जिससे कि रखी हुई मूंगफली में थोड़ा सा सीलन आ जाता है, इसलिए। तो यहाँ पे मैंने एक प्लेट में ये ट्रांसफ़र कर ली है। मैं देख लूँगी इसमें कोई छिलका वगैरह है तो वो हम हटा देंगे, बाकी कोई ख़राब मूंगफली है उसको भी हम हटा देंगे। तो ये मैंने थोड़ा सा इसको पटक के इसमें से जो भी इसके छिलके थे वो हटा दिए हैं। फिर इसके बाद लेंगे हम एक कप गुड़। तो यहाँ पे जितना हमारे पास मूंगफली होगा उतना ही हमें यहाँ पे गुड़ लेना है, तो बिल्कुल परफेक्ट मैच होगा। तो गुड़ को मैंने छोटा-छोटा सा काट लिया है, जिससे कि ये हमें बहुत जल्दी ही पिघल जाएगा, मतलब जब हम पैन में इसको चढ़ाएंगे तो बहुत जल्दी घुल जाएगा। तो फिर से मैंने पैन में यहाँ पे वो जो गुड़ एक कप लिया था वो मैंने यहाँ पे डाल लिया है। इसी के साथ मैं यहाँ पे डालूंगी एक चम्मच देसी घी। देसी घी से क्या होगा, जो हमारा गुड़ है वो जल्दी से मेल्ट हो जाएगा। तो ये देखिए थोड़ी सी दो से तीन मिनट में हमें ये चलाते चलाते बहुत अच्छे से मेल्ट हो जाएगा और इसमें थोड़े से बबल्स आने, ये देखिए यहाँ पे खदका आने लग गया है इसमें। और ये सबसे अच्छा ट्रिक है चेक करने का कि हमारा गुड़ अच्छे से पक गया है या नहीं। तो कटोरी में पानी लेके हम थोड़ा सा उसमें ये डाल के देखेंगे, अगर ये अच्छे से बाहर निकालने पे टूट रहा है तो ये परफेक्ट हो चुका है। इसके बाद मैं यहाँ पे डाल दूँगी मूंगफली, और मूंगफली को हम ये बिल्कुल लो फ्लेम पे हम करके इसको मिलाएंगे, जिससे कि ये ठंडा भी नहीं हो। और इसके बाद अच्छे से मिक्स करने के बाद मैंने यहाँ पे बटर पेपर पे ट्रांसफ़र कर लिया है। अगर आपके पास बटर पेपर नहीं है तो आप किसी भी प्लेट पे थोड़ा सा उसको घी से ग्रीस करके उसमें भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं, तो उस पर भी आसानी से हट जाएगा। तो अब ये मैं चारों तरफ फैला रही हूँ। तो मैंने यहाँ पे एक ग्लास ले लिया है, ग्लास की मदद से ये अच्छे से दब गया है। और फिर इसके उसको मैं बेलन की मदद से थोड़ा सा चारों तरफ से फैला दूंगी, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं करेंगे। और इसके बाद मैंने इस यहाँ पे छोटे-छोटे से निशान लगा दिया है कि ये इसी शेप में कटे। आप चाहे तो इसे नॉर्मल शेप में भी या रैंडम कैसे भी इसे तोड़ सकते हैं। तो मैंने फिर भी यहाँ पे थोड़ा निशान लगा दिया जिससे कि ये थोड़ा सा परफेक्ट उसमें कट जाए। तो ये देखिए हमारी chikki एकदम हो चुकी है रेडी, ठंडी हो चुकी है। और ये देखिए कितनी क्रिस्पी, बिल्कुल बाज़ार जैसी ये हमारी बनी है।
और बहुत ही आसान है, आप इसको कभी भी ट्राई कर सकते हैं। और ये बाज़ार में तो फिर भी महंगी पड़ती है, घर में तो इसमें बिल्कुल भी कॉस्टली नहीं पड़ती है, बहुत ही रीज़नेबल पड़ती है। और आप जितनी आप बाज़ार से लाएंगे आप घर में तो बहुत ज़्यादा बना सकते हैं। तो ये healthy भी है ठंड में खाने में, तो आप ये recipe मेरी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और बहुत ही इजी, बहुत ही फटाफट से बनने वाली recipe है। तो इसी के साथ मैं फिर दूसरी recipe की तरफ चलते हैं। दूसरी recipe के लिए मैं यहाँ पे पैन में लूँगी एक, आ, दो कप मखाने। मखाने को हम अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। मखाने को हम तब तक रोस्ट करेंगे जब तक हम उसे तोड़ें और बहुत अच्छे से वो टूटे। तो बहुत अच्छे से हमें ये देखिए यहाँ पे मैं करके दिखाऊंगी, ये देखिए बहुत अच्छे से क्रिस्पी हो चुके हैं। सीला हुआ makhana नहीं होना चाहिए वरना वो खाने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। तो यहाँ पे मैंने लिया है गुड़। गुड़ मैंने लिया है यहाँ पे आधा कटोरी, यानी कि अगर आपने दो कप यहाँ पे मखाने लिया है तो आधा कप आप यहाँ गुड़ लेंगे। और इसमें भी मैंने एक चम्मच डाला है देसी घी। अब इसका भी वही प्रोसेस है, इसको भी हम ऐसे चलाएंगे और पानी में डाल के देखेंगे कि गुड़ हमारा परफेक्ट तरीके से तैयार हो चुका है नहीं। तो ये बहुत अच्छे से टूट रहा है। और यहाँ पे मैंने डाले हैं दो बड़े चम्मच तिल। आप यहाँ पे, अ, तिल डालने के साथ साथ थोड़ा सा चाट मसाला भी डाल सकते हैं, इससे क्या है बहुत अच्छा सा एक चटपटा सा टेस्ट आता है। बट मेरा बेटा अभी छोटा है तो वो ऐसे ही खाना पसंद करता है। और यहाँ पे हम फटाफट से इनको मिक्स कर देंगे और ये हम लो फ्लेम पे करेंगे, बंद नहीं करेंगे गैस। तो इसको भी हम ट्रांसफ़र कर लेंगे बटर पेपर पर। और इसको क्या है कि थोड़ा गर्म में ही हमको अलग-अलग कर देना है। ये बहुत ही क्रंची एंड tasty होते हैं और बहुत ही ज़्यादा healthy भी रहते हैं। I hope आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी, आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.